पूरियां चेंग चेंग वा अन्द शहरों में गुरुवार को हुई बारस ने शहरवासियों के लिए एक बार फिर मुसीवत पैदा कर दी यहाँ पर शड़कों पर पानी भर गया जिसके चलते यातायात में भी अर्चने पैदा हो गए तमिल नाडू के आपदा प्रबंधर मंतरी केके एसस आर राम चंदरन ने बताया कि पानी में विजली का करेंट उतनने से तीन लोगों की मौत भी हो गई वारस के चलते चेंदाई के अलावा कान्चीपुरं त्रिवलूर्वा चेंगल पट्टू में रेड अलर्ट भी जारी कर दिया गया उन्होंने लोगों से अपील की है कि जिन जिलो में रेड अलर्ट जारी किया गया है बहाँ पर लोग घरों में ही रहें और जरूरत पढ़ने पर ही घर से निकलें इसके अलावा आम लोगों के लिए राहत केंदर भी स्थापित किये गए हैं आपको बता दे कि भारतिय मौसम बिभाग के मुताविक चेन्नाई में गुरुवार को 198 मिलीमेटर वारिश दर्ज की गई मौसम बैग्यान को ने बताया कि तमिल नाडू के अलग-अलग जिलों में अगले 48 घंटे में गरच के साथ ही साथ बारिश की भी संभावना है चेन्नाई में भारी बारिश के चलते सरकारी कार्यालियों इसकूल वा कॉलेजियों को बंद कर दिया गया यहाँ पर गुरुवार से शुरू हुई बारिश ने कहर मचाना शुरू कर दिया कई जगे सडकों पर पानी भी भर गया जिससे शहर यातायत की समस्या से जूज रहा है